मुझा अच्छा अच्छा है हम उनके अंश है हम उसके अंश है और पुत्र भी है अमृत्रच्छ वही पुत्रा अरे पुत्र ही क्यों एको हमेदेवो नारायणो माता पिता भ्राता शुरहित गती ही बेद कह रहा है वह हमारा सब कुछ है भी नहीं ही आत्मा है नहीं है बात ये नमबर एक ग्यान हम आत्मा है शरीर नहीं जब ये बात आप मान लेंगे तो फिर मा क्या बाप क्या भाई क्या बहन क्या बीबी क्या संसार क्या सब खतब क्योंकि हम शरीर ही नहीं ये तो शरीर सम्मंदी लोग है अरे भाई आपका अपना बेटा है है और एक वह बहन का बेटा है वह भाई का बेटा है वह पड़ोसी का बेटा है ऐसा आप बोलते हैं न उसका बेटा है आवारा हो गया हो जारी दिखा करना अपना का बिगरता है अपना बेटा तो ठीक है अपना बेटा जैसे शरीर को मैमान करके अपने बेटे में ममता रखते हैं ऐसे आत्मा को मैमानो तो फिर शरीर के विशे में तुमारा कोई टेंशन ही न रह जाए खतब हम शरीर ही नहीं तो भगवान से हमारा सब संबंध है लेकिन हम जानते नहीं हम जानते नहीं कि एक कथा बाचत लोग दिश्टांत देते हैं बड़ा अच्छा कि एक बाप ने किसी गलती पर बेटे को डाटा जो एक जापड लगा दिया तो बेटा ने इतना फील किया उसने कि वो भाग गया घर छोड़ के और बाहर गया और बहुत परेशान हुआ पिर उसके बाद कुछ कामधाम मिला और बहराल उसके बाद दो लाखों कमाया भी जो खुब कमा लिया जवान हो गया तो उसने का आप चलना चाहिए हम बाप को बताना चाहते हैं कि हम भी कुछ बन सकते हैं आपने घर से निकाल द तो जिस अपनी कार से जा रहा था और रास्ते में फेल हो गई तो एक शहर में धर्मसाले में रुक गया की कार बन जाएगी तो सबेरे चलेंगे उसका बाप उसके प्यार में हाफ मैट की अवस्था में कभी रोवें कभी चिलाएं अकेली संतान थी आसकती बहुत थी तो उसी धर्मसाला में वो भी आके ठहना था वो हाफ मैट बाप भी और दोनों के कमरे अगल बगल लेकिन बाप ये नहीं जानता है कि ये मेरा बेटा है बेटा ही नहीं जानता कि मेरा बाप ने तो बाप रात में कभी रोवें कभी कुछ करें कभी हरकत करें कभी बाहर आवे कभी भीतर जाए तो लाकिया को बाद इस्टर्ब हुआ कि बड़ा आदमी हो गया था लड़का कोठी काल जिसके हो जाती है जरा सांजी हो जाती है तो उसने बुलाया धर्मशाला के मैनेजर को उसे कहा क्या पागलों को ठहरा लेते हो तुम्हें हाँ पर और रात पर हम सो नहीं पाएं तो बाप सुन रहा था तुम्हें का आजा एक ज्यादा बात नहीं करना और ज्जापर देंगे कि अब दोनों में बाच्चीत बढ़ती जा रही है इतने में उसके लड़के ने कहा जानते हो मैं ठाक कुरूं तो बाप ने कहा मैं भी ठाक कुरूं कुछ-कुछ बात मिलने लेगी इसके बाद बात करते करते गाली गलोच करते करते अपने बाप कर नाम ले लिया उसने लड़के ने मैं उनका लड़का हूँ जोने अपने बच्चे की परवा नहीं की और जापन लगा कर घर से निकाल दिया था आप बाप के जमाग में आया अले यह तो मेरा ही बेटा है अब उनकी आखों में वो गुस्ता और लड़ाई जगड़े के बात खतम होकर के प्यार आ गया बच्चे को भी आश्चर दो रहा है कि यह पूरा पागल है अभी तो लड़ रहा था आप देखों बड़े प्यार से देख रहा है मुझको फिर उसने जब बेटा कहिके हाथ फैलाया तो लड़की ने कहा हजीब पागल आदमी है अभी पता नहीं मुझको चिप्ताने में कहीं काट खाय कुछ करें पागल आदमी क्या भरोसा है तब बाप ने कहा कि बेटा मैं वही बदनसीब बाप हूं उस सब्सक्राव का रहने वाला और तेरे लिए मैं पागल हो रहा हूं अच्छा आप दोनों मिलके एक हो गए ठीक किसी प्रकार हम लोग अनादिकाल से भगवाल से बहर मुख हैं पीठ किये हुए हैं भूले हुए हैं लेकिन अगर कोई महापुरुष हमको बता दे ए यह है तेरा है यह नहीं है समझ ले तू तो महाप्रले में पेंडिंग में पड़ा था हां यह तेरा जो रिष्टेदार है इसी ने यह संसार बनाया तुझको भी प्रकट किया मा के पेट में तेरी रक्षा की और पैदा होने के बाद मा के अस्तर में खाने का प्रबंध भी किया तेरे लिए फिर संसार में तमाम धन धान वगएरा का प्रबंध किया फिर तेरे अंदर जो चेतना शक्ती है जो बुद्धी में मन में ततत कर्म करने की शक्ती है यही दे रहा है यह इंद्रिय मन बुद्धी में जो शक्ती हमको मिली है यह भगवान के द्वारा मिली है वह इतनी हेल्प कर रहा है हमारे भुला देने पर भी हम बेवकूपर वो तो सरबट्गे वो क्यों गलती करेगा वो तो अपना सम्मल्णी मानता है इसलिए हर चण सदा सरबत्र हमारे साथ रहता है साथ एको देवा सर्वभूते सुगूला सर्वभ्यापी सर्वभूतांतरात्मा वही एक भगवान अनन्त जियों में अनन्त रूप धारन करके उसको शक्ती भी देता है कर्म करने की और अंदर से धक्का भी देता है धक्का है गरत काम मत करो नहीं करेंगे अरे कह रहे हैं मत करो नहीं करेंगे करो एक बार सब आप लोगों को गरत काम करते समय धक्का लगता है भी तर से मैं चोरी कर रहा हूं है तो पाप लेकिन करूंगा यानि वो अंदर बैठा हुआ हमारे कर्मों का फल भी देता है कर्मों को भी नोच चरता है इंद्रियों में तत्त सक्ती भी देता है और जहां जहां हम जाते हैं साथ रहता है यहां तक कि सैपलों गाली देने वाले शुषपाल रावन के लिए उसने यह नहीं किया कि तुम हमारे इस प्रिश्वी का पानी पियो तो जहर बन जाएगा बैटा पानी पियो चलो इसे प्रिश्वी गाव पानी पी रहा है अन्न खा रहा है इसे वाईवंडल में घूम रहा है इसी आकाश में विचरन कर रहा है वो रावन कुम्भकरन सब और भगवान ने दुश्मनी नहीं कि संसार में जराची गरबड करे कोई मा हो बाप हो बीबी हो बेटा हो गेट आओ तो हमारा पूर्ण संबंधी है यानि हमारे विपिरीत भाव में भी वो अन्कूल रहता है इसे बड़ा और क्या संबंधी कोई होगा हमारे संसार के संबंधी जो टिम्परिरी है वो भी तभी तक जब तक अन्कूलता रहे एक सेंटेंस खाली बोल दे खतरनाक बीबी पती को पती बीबी को बेटा बाप को बाद देखो कांड कांड खड़ा हो जाए तो भगवान से अपने संबंध को ठीक ठीक समझना तो प्रतेक अंश अंशी का दास होता है अस्वाभाविक को प्रवित्ति होती है अंशी के प्रति जैसे अगनी की अगनी ज्वाला की सूर्ज की ओर प्रवित्ति होती है जैसे जलब प्रवाह की समुद्र की ओर प्रवित्ति होती है ऐसे ही अंश की प्रवित्ति अंशी की ओर है इसलिए तो हम लोग भगवान संबंधी आनंद ज्यान और सत्ता अनंत जीवन चाहते हैं हमा तो इस सम्बंध को हमें जानना है प्लस मानना है जानना भी बहुत बड़ी बात है लेकिन असली जानने का मतलब मानना और सदा मानना सर्वत्र मानना हमारा भगमान से सम्बंध हो फिर उस सम्बंध में गड़बड कैसे हुई उस सम्बंध में फिर कैसे हम अपने को प्रमेश करा करके अपने लक्ष को प्राप्त करें ये सब ज्यान इसके बाद और भी आवश्यक है ओ भी मिलेगा कल बोलिये बिंदावल बिहारी लालगी